असलाम लेकूम वीवर्ज, फैशनियर चैनल पर आपको खुशाम दीद, उमीद है सब अलाद आला के फजलो करम से खेरिये से होंगे, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी लेडिस शेट की बैक साइड पे पट्टी स्टिच करने का बहुत आसान तरीका, तो चलत और से जो शोल्डर वाली स्लाई है, कंदे वाली वो लगा लूँगी सबसे पहले, इस तरह से इसकी स्लाई लगाने के बाद इसको मैंने रख लेना है, बराबर इस तरह से फोल्ड करके, इस तरह से रखने के बाद मैंने इसकी कटिंग करनी है, बैक सेड के गले की, यहां स इसकी cutting कर ली, यहां से stitching का margin छोड़ के cutting की है मैंने, और आपने भी बिल्कुल इसी तरीके से stitching का margin छोड़ते हो वे side से cutting करनी है, इसको यह रेब पटी है, यह तक्रिबन चुड़ाई में है 1.5 इंच तक, 1.5 से पौने 2 इंच तक पटी cutting करनी है, आपने थोड़ी से खुली त पटी को stitch करने के बाद हमने यह इस तरह से shirt जो है, उसको नीचे रखना है, इस तरह से, और इसको, इसका किनारा पटी का fold करते होए, हमने इसको stitch कर लेना है, stitching का margin जितना हमने छोड़ा था उतना नीचे दे के, पटी stitch हो गई, इसको लगा लेंगे छोटे-छोटे cut, cut लगाने के बाद, इसको मैंने पटी को यह देखे, half inch जो उपर से छोड़ा था, उसको fold करके, इस तरह से दुबारा से fold करने है, और इसकी तरपाई कर लेनी है, इस तरह से इसको यहां से थोड़ा सा पका करने है, ताके जो तरपाई है, वो खुलेना, और अभी इसका बा के पके लगाएंगे, ताके यह खुलेना, जो इसकी तरपाई है, इस तरह से इसको मैंने पूरी पटी को गले के back side पे तरपाई कर लेनी है, और जो हमारी back पटी है, वो बहुत असानी के साथ stitch हो जाएगी, यह आप देखें जी इसकी final look, यह back पटी इसकी stitch हो के आपके साम हम पटी भी बोल लेते हैं, यह आप stitch कर सकते हैं, वीडियो अगर आपको पसंद आए, तो इसको like श्रूर करें, चैनल को subscribe करें, ताके हर आने वाली नहीं वीडियो आपको मिलती रहे, वीडियो देखने का बहुत शुकुरिया, और आने वाली नहीं वीडियो तक आप सब क आपको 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 आपक